नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, न्याय के देवता भगवान शनिदेव आज रात को एक बार फिर अपनी चाल बदलने जा रहे हैं, जिससे एक साथ तीन बड़े राजयोग का निर्माण होगा। जी हाँ दोस्तों, वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आज रात को आठ बजकर छब्बीस मिनट पर कुंभ राशि में मार्गी होने जा रहे हैं। और दोस्तों, शनि की मार्गी यानी कि सीधी चाल के साथ शश महापुरुष योग, धन राज योग और केंद्र त्रिकोण राजयोग का निर्माण होगा, जो कि कई राशियों के लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों को अब भगवान शनिदेव की कृपा से अब मिलेगी अपार खुशियाँ ही खुशियाँ। दोस्तों, बता दें कि भगवान शनिदेव अब बारह राशियों में से कुछ राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं, जिससे कि अब इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और इन राशि वालों के जीवन में अब शनि की चाल बदलने से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से इन राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव को महत्वपूर्ण दर्जा प्राप्त है। उन्हें संतुलन बनाए रखने और न्याय करने वाला ग्रह भी कहा जाता है। शनिदेव लोगों को उनके अच्छे या बुरे कर्मों के अनुसार ही फल देते हैं। शनि की शुभ स्थिति में हो तो व्यक्ति जीवन में बहुत आगे जाता है, उसे जीवन में किसी चीज़ की कमी नहीं रहती है। वहीं शनि की अशुभ स्थिति व्यक्ति को बहुत कष्ट पहुंचाती है। शनिदेव जल्द ही अपनी चाल बदलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि शनि अभी कुंभ राशि में हैं और उल्टी चाल से चल रहे हैं। शनि चार नवंबर को वक्री से मार्गी अवस्था में आ जाएंगे, यानी चार नवंबर से एक बार फिर शनि सीधी चाल चलने लगेंगे। मार्गी होकर शनि कुछ जातकों को बहुत परेशान करने वाले हैं। शनि की सीधी चाल से कुछ राशि के जातकों को नुकसान पहुंचने वाला है। शनिदेव अभी अपनी स्वराशि कुंभ में है। ज्योतिष शास्त्र में शनि को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे भी होते हैं जिन्हें करने से शनिदेव नाराज होते हैं।
शनिदेव की नाराज़गी से बचने के लिए ऐसे काम नहीं करने चाहिए जो उन्हें पसंद ना हो। कभी भी गलती से किसी महिला का अपमान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से शनिदेव नाराज़ होते हैं। विधवा या असहाय महिला के अपमान से भी शनि का प्रकोप होता है। ना तो बुजुर्गों का अपमान ना करे और ना ही इन लोगों को परेशान करे। असहाय लोगों के शोषण से शनिदेव नाराज़ होते हैं। धोखे से धन का लेन देन करने वालों, किसी का धन हड़पने वाले लोगों से भी शनिदेव नाराज़ रहते हैं। ऐसे लोगों को शनिदेव कभी माफ़ नहीं करते हैं। अनैतिक तरीके से धन कमाने वालों को शनिदेव बहुत कष्ट देते हैं। गलत तरीके से धन कमाने वाले लोग शनिदेव के प्रकोप से जल्द कंगाल भी हो जाते हैं। कुत्ते, पक्षियों, बेजुबानों को सताने वाले लोगों को शनिदेव कभी माफ़ नहीं करते हैं। इन लोगों को शनिदेव बहुत कष्ट पहुंचाते हैं। सफाई कर्मचारी और मजदूरों को सताने वाले लोगों को भी शनि का कहर झेलना ही पड़ता है। ऐसे लोगों को शनि आर्थिक, मानसिक, शारीरिक रूप से कष्ट देते हैं। शनिवार के दिन गलती से भी नमक नहीं खरीदना चाहिए, इसे अशुभ माना जाता है। माना जाता है कि शनिवार के दिन नमक और लोहा खरीदना अशुभ माना गया है। ऐसा करने पर शनिदेव नाराज़ हो जाते हैं। दोस्तों, आपको हम बता दें कि वर्तमान में शनि अपनी स्वयं की राशि कुंभ राशि में विराजमान है। शनि इस राशि में साल 2025 तक रहेंगे, फिर इसके बाद मीन राशि के यात्रा पर होंगे। बता दें कि शनि के कुंभ राशि में होने से शश महापुरुष राजयोग का निर्माण होगा। वहीं कुंभ राशि में सीधी चाल से केंद्र त्रिकोण राजयोग भी शनिदेव बनाएंगे। वहीं शनि मार्गी के कारण 20 साल बाद धन राज योग का भी निर्माण करेंगे, जिससे कि कुछ राशि वालों का नसीब बदल जाएगा और इन राशि वालों को बड़ा धन लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको उन्हीं कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं जिनके ऊपर शनिदेव की चाल बदलने के कारण इनका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, बिल्कुल भी आप इस वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से अनुरोध करते हैं, भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव ज़रूर लिखें। इससे भगवान शनिदेव का आपको सीधा आशीर्वाद प्राप्त होगा। इसके साथ ही साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें, जिससे समय-समय पर इसी प्रकार के महत्वपूर्ण ज्ञानवर्धक वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हिंदू धर्म में काफ़ी सारे देवी देवताओं की मान्यता है। आपको बता दें कि इन देवी देवताओं में से एक नाम भगवान शनिदेव का भी आता है। भगवान शनिदेव सर्वोच्च न्यायाधीश हैं और भगवान शनिदेव अनुचित कार्य करने वालों को समय पर दंड भी देते हैं। शनिदेव सूर्यपुत्र हैं और कर्म फल के दाता माने जाते हैं। आपको बता दें कि मोक्ष को प्रदान करने वाले एकमात्र भगवान शनिदेव ही हैं। शनिदेव को लेकर बहुत सारे लोगों के अंदर घबराहट होती है, लेकिन सच बात तो ये है कि शनिदेव प्रकृति में संतुलन बनाकर रखते हैं और ये सभी प्राणियों के साथ उचित न्याय करते हैं। शनिदेव की कृपा जिस इंसान पर हो जाती है उस पर कोई भी परेशानी नहीं आती। जो लोग गलत काम करते हैं, पाप करते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, भगवान शनिदेव उन्हें दंड देते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि अब भगवान शनिदेव की कृपा से बारह राशियों में से कुछ विशेष राशि वालों पर होने वाली है भगवान शनिदेव की कृपा और इन राशि वालों पर भगवान शनिदेव बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं। अब इन राशि वालों के जीवन में किसी भी चीज़ की कोई भी कमी नहीं रहेगी। आपको बता दें, भगवान शनिदेव अब इन राशि वालों पर अपनी अत्यधिक कृपा बरसाने वाले हैं। जी हाँ, जिसके लिए प्रभाव जी, जी, जी हाँ, जिसके प्रभाव से इन राशि वालों के जीवन में अब आने वाली है अपार खुशियाँ ही खुशियाँ। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की विशेष कृपा इन राशि वालों पर अब होने वाली है। इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटाने वाली है। इन राशि वालों को भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कि इन राशि वालों का जीवन अब पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर भगवान शनिदेव की कृपा होने वाली है। उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वो है सिंह राशि। जी हाँ दोस्तों, सिंह राशि वालों को बताना चाहते हैं कि शश राजयोग का बनना लाभकारी सिद्ध हो सकता है। जी हाँ, बता दें कि आकस्मिक धन की आपको प्राप्ति हो सकती है। परिवार के सभी लोगों और रिश्तेदारों के साथ आपके अच्छे संबंध अब बनेंगे। अविवाहिताओं के लिए रिश्तों के प्रस्ताव आ सकते हैं।
इस समय आप पार्टनरशिप का काम भी शुरू कर सकते हैं। वहीं कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको विजय मिल सकती है। दोस्तों, बता दें कि शनिदेव के चाल परिवर्तन से बन रहे केंद्र त्रिकोण राजयोग से आपको आकस्मिक धन लाभ और रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। बिजनेस और कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आपको लाभ प्राप्त होगा। प्रमोशन और इंक्रीमेंट मिलने के भी योग बन रहे हैं। रोजगार के प्रयास में आपको सफलता मिलेगी। पुराने रोगों से भी आपको इस दौरान मुक्ति मिल सकती है। आपको बता दें कि आपके ऊपर भगवान शनिदेव की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी, जिससे कि अब आपको धन लाभ प्राप्त होने की भी संभावना है। आपको बता दें, इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरक्की मिलेगी। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहते हैं या पढ़ाई करना चाहते हैं उन्हें विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना उनके लिए बन रही है। साथ ही साथ इस इन राशि के लोगों के आय में वृद्धि होगी। दोस्तों, अगली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को बताने चा, बताना चाहेंगे कि शनिदेव के चाल परिवर्तन से बन रहे केंद्र त्रिकोण राजयोग इस राशि के लोगों के लिए काफी लाभकारी सिद्ध होगा। धन लाभ के साथ पदोन्नति आपको मिल सकती है। लंबे समय से चली आ रही समस्या से भी आपको निजात मिल सकती है। व्यापार में सफलता के साथ अधिक मुनाफा आपको मिल सकता है। परिवार के साथ अच्छा समय आपका बीतेगा। कार्यक्षेत्र में पदोन्नति के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। आपकी पैसों से संबंधित सभी समस्याएं भगवान शनिदेव दूर करेंगे। आकस्मिक धन लाभ के भी आपको योग बनते नजर आ रहे हैं। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपकी राशि वालों के ऊपर अब बन रहे हैं, जिससे कि अब आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे कि अब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, अगली भाग्यशाली राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बताना चाहेंगे कि शनिदेव के चाल परिवर्तन से बन रहे शश राजयोग कुंभ राशि के लोगों को लाभप्रद सिद्ध हो सकता है। आपके चेहरे पर अब एक अलग ही तेज देखने को मिलेगा। आपके बड़े-बड़े लोगों से संबंध बनेंगे। वहीं जो काम बहुत दिनों से आपके रुके हुए थे वो अब बनने लगेंगे। जीवन साथी की इस अवधि में तरक्की हो सकती है। वहीं इस समय आपको पार्टनरशिप के काम में अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से आप लोगों के लिए आने वाला समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है।
जी हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव आपके ऊपर बेहद ही प्रसन्न हैं। आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। और आपको बता दें कि भगवान शनिदेव की कृपा से आपको अब सफलता के नए नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त कर आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें कि जो भी काम आपके रुके हुए थे वे सब अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दें जो भी कार्य आप शुरू करना चाहते हैं उन कार्यों में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपकी राशि वालों के आय के साधनों में वृद्धि होगी। जी हाँ, भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपको धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अनेक अवसर अब प्राप्त होंगे। दोस्तों, अगली भाग्यशाली राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बताना चाहेंगे कि शनिदेव के वक्री चाल चलने से बन रहे शश राजयोग आपको आर्थिक और प्रॉपर्टी के मामलों में लाभकारी सिद्ध हो सकता है और इस दार इस दौरान वाहन और प्रॉपर्टी खरीदने के लिए अनुकूल समय बन रहा है। पैतृक प्रॉपर्टी का लाभ आपको इस दौरान मिल सकता है। रियल एस्टेट, जमीन जायदाद या शनि ग्रह से संबंधित काम करने वाले लोगों के लिए ये समय शानदार साबित हो सकता है। वहीं अगर आप नौकरी पेशा हैं तो आपको नौकरी के अच्छे अच्छे ऑफर भी इस दौरान प्राप्त हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे अगली राशि जो है वो है मकर राशि। मकर राशि वालों को बता दें कि इन राशियों से आर्थिक रूप से आप मजबूत होंगे और सामाजिक प्रतिष्ठा भी आपकी बढ़ेगी। आपको अपने जीवन के अलग-अलग क्षेत्रों से अपार धन लाभ होगा। नई नौकरी के अवसर और व्यापारिक अवसर में कोई बड़ी डील आपको मिलने के योग हैं। इस समय शनिदेव की कृपा से आपको भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। किसी भी संपत्ति में निवेश करने का यदि आप सोच रहे हैं तो ये समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। आपके घर परिवार में इस दौरान खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपके कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्र में सफलता आपको प्राप्त होगी। अचानक से धन लाभ प्राप्ति के आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो ये योजना आपकी अवश्य ही सफल होगी। भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपकी राशि वालों के ऊपर बन रहे हैं और ये समय आपके पूर्णता पक्ष में है। समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों, अगली भाग्यशाली राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों को बताना चाहेंगे कि संतान पक्ष से में आपको सफलता प्राप्त होगी। निवेश के लिए अनुकूल समय है। करियर में तरक्की आपको मिल सकती है। बैंकिंग निवेश में लाभ मिल सकता है। इसके साथ ही वैवाहिक जीवन में भी सफलता के संकेत हैं। कार्यस्थल में आपके काम में, कार्यस्थल में उच्च अधिकारी कोई बड़ी ज़िम्मेदारी आपको सौंप सकते हैं। भाग्य का पूरा पूरा आपको साथ मिल सकता है। दोस्तों, बता दें कि भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आपको बहुत जल्द कोई शुभ संदेश मिलने के योग बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके द्वारा की गई मेहनत का अब आपको पूरा पूरा फायदा प्राप्त होगा। आपको बता दें, भगवान शनिदेव की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति पहले से भी ज़्यादा बेहतर होगी। आपके सभी कामों में आपको सफलता मिलेगी। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की अब प्राप्ति होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपका परिवार और जीवन साथी का पूरा पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आपकी मधुर वाणी की वजह से आपके सभी रुके हुए कार्य पूरी तरह सफलतापूर्वक भगवान शनिदेव जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, जिसकी वजह से आपके धन संबंधित जो भी परेशानियाँ हैं वे सभी परेशानियाँ दूर होंगी और साथ ही साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। दोस्तों, अगली जो राशि है वो है वृषभ राशि। बताना चाहेंगे कि भगवान शनिदेव आपकी राशि के स्वामी शुक्र के मित्र हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसकी वजह से आपके जीवन में भी कई सारी महत्वपूर्ण बदलाव आने बना बनने के संकेत हैं। आप लोगों को मनचाही नौकरी मिलने की आपको प्रबल संभाव संभावना बन रही है। हालाँकि इस दौरान कार्यक्षेत्र में काम का दबाव कुछ ज़्यादा हो सकता है। नए कार्य आपको सौंपे जा सकते हैं। व्यवसाय सहित नौकरी और रोजगार में सकारात्मक परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। निवेश से आपको इस दौरान लाभ मिल सकता है। नई नौकरी के ऑफर भी आपके लिए आ सकते हैं। इस दौरान आय में भी वृद्धि के संकेत हैं। ऑफिस में कोई नई ज़िम्मेदारी आपको मिल सकती है। कोई नई संपत्ति भी आप इस दौरान खरीद सकते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली भाग्यशाली राशि है वो है कन्या राशि। जी हाँ, बताना चाहेंगे भगवान शनिदेव की विशेष कृपा आपके ऊपर अब बनी हुई है। कन्या राशि वालों, आपको बता दें कि न केवल आपको धन लाभ होगा बल्कि आपके व्यापार में भी खूब वृद्धि होगी। इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे पूरे योग हैं। साथ ही साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका ये सपना पूरा होने के योग बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनिदेव की विशेष कृपा कन्या राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। धन लाभ प्राप्ति के अनेक अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रख रहे हैं उन्हें संतान प्राप्ति अवश्य होगी और साथ ही साथ उनके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। प्रेम संबंध आपके मजबूत होंगे। साथ ही साथ आपके सभी कार्य सफलतापूर्वक पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, इस दौरान जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो ये योजना भी आपकी अवश्य ही सफल होगी। भगवान शनिदेव की आपके ऊपर कृपा दृष्टि बनी हुई है। आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी होगी। भगवान शनिदेव की कृपा से अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और सफलता की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कि आपकी राशि वालों का जीवन अब पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है, आप कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।